अलो मेरे प्यारे दोस्तों मैं डॉक्टर त्रिपाटी और हम डिफ्रेंसियेशन के दो बहुत ही अच्छे सवाल जो लगबग मिलते जुलते हैं देखने की कोशिस कर रहे हैं पहला ये है दूसरा ये है ये क्वेस्चन सीबीसी 2013 में आया हुआ है तो देखें हम दोनों को कि क कि इस तरह से हम इनको प्रूव कर पाते हैं तो इस तरह के question के लिए इसको माल लें कि ये question a है और ये question b है का solution आप देखते हैं तो सबसे पहले log ले अगर आप log लेते हैं तो log of y to the power x log of e to the power y minus x ऐसा लिखेंगे अब आप ध्यान से देखें एक लॉक की प्रॉपर्टी के कारण यह यहां आ जाएगा एक्स लॉग वाई और यह भी यहां आ जाएगा वाई माइनस एक्स लॉग यह दोनों में लॉग का बेस ए है तो लॉग ईटु दबेस इस वन यह आप याद रखना लॉग और आपको याद भी होगा लॉग यह बहुत काम आएगा आपके लॉग आप लिख पाएंगे एक्स लॉग वाई इस इकल टू आप जहान से सुने इस इसमें भी एक से तो आप एक काम करें इसको उधर कर दें तो यह जाएगा आपका वाई इस इकल टू एक्स सुरी वाई इधर ही रग दो तो कंफ्यूजन नहीं होगा आपको एक्स लॉग वाई प्लस एक्स अब आप एक्स को कॉमन ले ले एक्स को कॉमन ले ले यह हो जाएगा आपका लॉग वाई अब आप एक ओर कर सकते हैं एक्स इज इकल टू ऑपन क्या कर दें वन प्लस लोग मैं कर दें अब आप इसका डिफ्रेंशेशन कर दें तो डिफ्रेंशेशन Very उससरी बिद रिप्रइंटो एक्स करने में komt पाइन करते हों गया के तो एक जट प्रस्पर्शं प्रकशल करंने में UH है डिफ्रेंटियेट करेंगे अब तो एक्स का डिफ्रेंशी 되면 जाएगा वन है रहें राइट साइड में रूल लगेगा 1 प्लस लोग वाई होल स्क्वेर्ट 1 प्लस लोग वाई होल स्क्वेर डिनामिनेटर स्क्वेर गरेंटर कॉंस्टेंट differentiation of y dy by dx minus y constant or differentiation of 1 plus log y differentiation of 1 plus log y तो 1 का 0, log y का 1 by y और y का dy by dx तो y cancel और आप देख सकते हैं कि left side में कितना है आपके पास left side में 1 है और right side में dy by dx common ले तो dy by dx common लेंगे तो यह जाएगा 1 plus log y minus 1 dy by dx common upon में जाएगा 1 plus log y whole square 1 plus log y whole square को यहां भेज दें और 1 से 1 cancel कर दें और log y को नीचे भेज दें तो आपका prove हो गया क्या यही तो prove करना था आपको क्या प्रूव करना था आपको 1 plus log y whole square upon log y is equal to dy by dx तो यह आपका prove हो गया तो first part is proved यही प्रूव करना था आपको second में आप इसी तरीके से करिएगा log लीजिएगा और log लेके करेंगे और आपके पास यह आना चाहिए log x upon 1 plus log x whole square और आप खुद try करना और try करके मुझे बताना लेकिन आपको अगर यह वाली बात समझ में आ रही है कि इसमें क्या दिक्कत है तो यह आसान है आप इसको लिख सकते है log x upon 1 को लिखो आप log of e जैसा मैंने बताया है यहाँ पर log of e, base e और यह लिखा आपका log x whole square तो यह हो जाएगा आपका log x upon log a plus log b हो जाता है log of e x whole square और इसको उपर बेज दीजेगा log x और इसको उपर बेज देंगे तो यह हो जाएगा log of e x whole to the power minus 2 तो इस तरीके से आप इसको आसानी से कर सकते हैं और आप यह second question ज़रूर से ट्राय करें और मुझे लिख भेजें अभी तक आपने मेरे चैनल को like नहीं किया हो तो like करें comment करें और subscribe करें